Good morning class third, this is your maths subject. बेटा मैथ्स में हम लोग चैप्टर नंबर एट कर रहे थे फ्रैक्शन। कौन सा चैप्टर कर रहे थे हम लोग? चैप्टर नंबर एट फ्रैक्शन। तो फ्रैक्शन में हम हम लोगों ने एक्सरसाइज नंबर 8.1, 8.2 हम लोग कर चुके थे। आज हम एक्सरसाइज नंबर 8.3 स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। एक्सरसाइज 8.3 का मैं सबसे पहले कुछ चीज़ें आपको समझाना चाहूँगी। देखो ध्यान से देखना, जब आपको पता है ऊपर वाला नंबर क्या होता है न्यूमरेटर, और नीचे वाला नंबर क्या होता है डिनोमिनेटर। ओके, जब डिनोमिनेटर सारे सेम होंगे, यानी कि मान लो टू बाय थ्री लिखा है, फोर बाय थ्री लिखा है, सिक्स बाय थ्री लिखा है, नाइन बाय थ्री लिखा है। देखो इसमें क्या डिनोमिनेटर सबके सेम है, सेम है, लेकिन ऊपर वाला नंबर जो न्यूमरेटर है वो अलग अलग होता है, ठीक है। ऐसी कंडीशन में जो नंबर सबसे बड़ा है ऊपर वो नंबर सबसे बड़ा होता है, और जो नंबर सबसे छोटा है वो सबसे छोटा होता है। गॉट इट? जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो ऊपर वाले नंबर्स में जो नंबर सबसे बड़ा है वो सबसे बड़ा होता है। इट मीन्स इन चारों में सबसे बड़ा नंबर कौन सा हो गया? नाइन बाय थ्री। क्यों हो गया? क्योंकि नाइन ऊपर वाले नंबर में सबसे बड़ा होता है, इसलिए नाइन बाय थ्री सबसे बड़ा नंबर, बड़ा फ्रैक्शन हो गया है। लेकिन जब न्यूमरेटर सेम होते हैं ऊपर, three by eight, three by twelve, three by eighteen, three by sixteen, जब न्यूमरेटर सेम होते हैं यानी ऊपर वाला नंबर एक जैसा होता है, तो नीचे वाले नंबर में जो सबसे बड़ा नंबर होता है वो सबसे छोटा नंबर होता है। जैसे इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? एटीन है। It means three by eighteen है वो सबसे छोटा फ्रैक्शन होगा। समझ में आया? उल्टा होता है, वापस समझिए एक बार। जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो न्यूमरेटर में जो सबसे बड़ा नंबर होता है वो नंबर, वो फ्रैक्शन सबसे बड़ा फ्रैक्शन कहलाता है। लेकिन जब न्यूमरेटर सेम होते हैं तो डिनोमिनेटर में जो सबसे बड़ा नंबर होता है वो सबसे छोटा फ्रैक्शन होता है। समझ में आया? अब ये चीज़ दो बार मैंने आपको बता दी। अब हम चलते हैं एक्सरसाइज 8.3 का क्वेश्चन नंबर वन है, arrange the Sorry, arrange the following fraction in ascending order. Ascending order में मतलब छोटे से बड़ा। असेंडिंग का मतलब आपको पता है, सबसे छोटा नंबर, उससे बड़ा नंबर, उससे बड़ा नंबर, इस तरीके से छोटे से बड़ा। अब देखो six by seven, six by eleven, six by ten, ये फ्रैक्शन है। अब इसमें न्यूमरेटर सबके सेम है, सेम है। जब न्यूमरेटर सेम होते हैं तो डिनोमिनेटर को देखा जाता है। डिनोमिनेटर में जो सबसे बड़ा नंबर है वो फ्रैक्शन क्या होता है, सबसे छोटा फ्रैक्शन होता है। तो असेंडिंग ऑर्डर। अब बताओ इसमें सबसे छोटा फ्रैक्शन कौन सा हो गया, ये वाला हो गया, six by eleven, six by ten, six by seven. It means सबसे असेंडिंग ऑर्डर में मतलब छोटे से बड़ा जाना है तो सबसे छोटा फ्रैक्शन कौन सा हो गया, सिक्स बाय इलेवन। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया है कि when numerator are same consider the denominator and denominator which number is bigger is called the smallest fraction. जो सबसे बड़ा नंबर है डिनोमिनेटर में वो वाला फ्रैक्शन सबसे छोटा फ्रैक्शन कहलाएगा। बार बार बता दिया है, थ्री टू फोर टाइम्स बता दिया है। इसलिए असेंडिंग ऑर्डर में क्या आएगा, छोटे से बड़ा में ये सबसे छोटा फ्रैक्शन, उससे बड़ा फ्रैक्शन और उससे बड़ा fraction. Next one by seven, one by nine, one by eight. Numerator are same, ये न्यूमरेटर, न्यूमरेटर सबके सेम है। डिनोमिनेटर को चेक करेंगे, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, nine. It means this number is smallest number. So one by nine सबसे छोटा नंबर है, then one by eight, then one by seven, ascending order में। समझ में आया? चलो एक और करते हैं। फोर बाय फाइव सी वाला कर रहे हैं, four by nine, four by seven. Numerator are same, denominator को देखेंगे, जो सबसे बड़ा डिनोमिनेटर है वो सबसे छोटा फ्रैक्शन होगा, यानी कि four by nine, four by seven, four by five, ये हो गया हमारा असेंडिंग ऑर्डर। और लेकिन यदि इसको अभी कहा जाता है कि डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है तो इसका उल्टा हो जाता। डिसेंडिंग ऑर्डर में पहले सबसे बड़ा नंबर आता है, इट मीन्स पहले ये आता, फिर ये आता, फिर ये आता। समझ में आया? Now question number two, arrange the following fraction in descending order. अब चलना है हमको डिसेंडिंग ऑर्डर में।
D E S, descending order. Descending order क्या होता है? बड़े से छोटा। Two by five, one by five, four by five, three by five and five by five. अब देखो, अभी हमने क्या देखा था पिछले क्वेश्चन में, न्यूमरेटर सेम थे तो हमने नीचे वाले नंबर को देखा था कि जो सबसे छोटा नंबर, जो सबसे बड़ा नंबर है वो सबसे छोटा फ्रैक्शन है। लेकिन मैंने आपको बताया कि जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो ऊपर वाले नंबर में जो सबसे बड़ा नंबर है वही सबसे बड़ा फ्रैक्शन होता है। ठीक है, तो डिसेंडिंग ऑर्डर में फाइव बाय फाइव सबसे बड़ा नंबर फ्रैक्शन है, four by five, three by five, two by five and one by five. समझ में आ गया? डिसेंडिंग मतलब बड़े से छोटा। डिनोमिनेटर सेम है तो ऊपर वाले न्यूमरेटर को देखेंगे, जो सबसे बड़ा नंबर है वही सबसे बड़ा फ्रैक्शन होगा। ठीक है, एक और करते हैं बी वाला, three by six, five by six, one by six, two by six, four by six. ठीक है, अब देखो डिनोमिनेटर सेम है, न्यूमरेटर में जो सबसे बड़ा नंबर है वो क्या हो जाएगा, सबसे बड़ा नंबर जो है वो ही सबसे बड़ा फ्रैक्शन होगा। फाइव बाय सिक्स, डिसेंडिंग करें तो बड़े से छोटा जाना है तो five by six, four by six, three by six, two by six and one by six. Got it? अब देखो जो फर्स्ट क्वेश्चन किया था वन टू थ्री तीनों मैंने कराए थे, ये वाला आपको सेल्फ करना है होमवर्क में। Arrange the following descending order में मैंने ये करा दिया, ये करा दिया, ये दोनों आप सेल्फ करेंगे होमवर्क में। ठीक है, कॉपी में क्या क्या करना है, कॉपी में ये दो, ये तीन, ठीक है, जिन पे टिक लगा रही है वो सब आपको कॉपी में करना है। अब देखो write three equivalent fraction of the each of the following. अब इक्वलेंट फ्रैक्शन कैसे फाइंड आउट करना है ये मैं आपको बताती हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री है, three equivalent fraction, three equivalent fraction find out करने, एट बाय ट्वेंटी है, फ्रैक्शन गिवन है एट बाय ट्वेंटी। देखो पहले क्या करेंगे, क्वेश्चन लिख लिया, नीचे वाले स्टेप में आ जाओ, eight by twenty into two upon two, ऊपर वाले नंबर को भी टू से मल्टीप्लाई, नीचे वाले नंबर को भी टू से मल्टीप्लाई, एट टू जा सिक्सटीन अपॉन फोर्टी, एक फ्रैक्शन आपका ये हो गया।
थ्री फाइंड आउट करने, वापस eight by twenty into three upon three, eight three ज़ा ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी, एक फ्रैक्शन हो गया आपका ये। फिर eight by twenty into four upon four, eight four ज़ा थर्टी टू अपॉन एट फोर ज़ा ट्वेंटी फोर ज़ा एट्टी, थ्री फ्रैक्शन ये हो गया। यानी इक्वलेंट फ्रैक्शन ऑफ, यहाँ लिखेंगे equivalent fraction of eight by twenty are sixteen upon forty comma twenty four upon sixty comma thirty two upon eighty. इसने क्या किया है बेटा, ध्यान से देखो, इसने क्या किया है, पूरा फ्रैक्शन है ऊपर, देखो फ्रैक्शन कैसे, न्यूमरेटर भी है डिनोमिनेटर भी है, तो न्यूमरेटर को भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर को भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से ये हमारा एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकल गया। इसी तरीके से नेक्स्ट है, तो ऊपर भी थ्री से मल्टीप्लाई, नीचे भी थ्री से मल्टीप्लाई। फिर नेक्स्ट है, ऊपर भी फोर से मल्टीप्लाई और नीचे भी फोर से मल्टीप्लाई। इस तरह से थ्री इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकल गए हैं। अब हम कर रहे हैं सी वाला two by seven. Two by seven के इक्विवेलेंट फ्रैक्शन फाइंड आउट करने हैं। देखो two by seven into two upon two, two two ज़ा फोर, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, एक फ्रैक्शन ये निकल गया। दूसरा निकालना है two by seven into three upon three, three two ज़ा सिक्स, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, एक फ्रैक्शन ये निकल गया है। Two by seven into four by four, four two ज़ा एट, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, एक निकल गया ये, तो थ्री फ्रैक्शन निकल गए। अब यहाँ कैसे लिखेंगे, equivalent fraction of two by seven are four upon fourteen comma six upon twenty one comma sorry twenty one comma eight upon twenty eight, ये आंसर आ गया आपका, ठीक है। अब आ जाते हैं, ये देखो हमने दो सॉल्व कर लिए हैं, एक तो ये किया है और एक ये किया है। अब बाकी के आप खुद करेंगे, कुछ नहीं करना है। फर्स्ट फ्रैक्शन निकालने के लिए ऊपर और नीचे दोनों तरफ टू से मल्टीप्लाई करना है। सेकंड क्वेश्चन निकालने के लिए ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई करना है और थर्ड फ्रैक्शन निकालने के लिए ऊपर नीचे फोर से मल्टीप्लाई करना है और फ्रैक्शन निकल जाएंगे। अब आ जाता है question number four, check if the following pair are fractions are equivalent और नॉट।
अब इक्वल है या नहीं है दो फ्रैक्शन? चलो ए वाला कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर फोर का, है ना? Four by twelve and five by sixteen. अब देखो दो फ्रैक्शन है यहाँ पर, एक तो है फोर बाय ट्वेल्व, एक है फाइव बाय सिक्सटीन। अब इसको कैसे करना है ये देखो, फोर बाय ट्वेल्व ध्यान से देखेंगे, four by twelve five by sixteen वापस लिखा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन इस तरीके से क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, यानी कि इस ऊपर वाले नंबर को इधर वाले के नीचे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे और इधर वाले ऊपर वाले को इधर वाले नीचे से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, कैसे करेंगे? फर्स्ट फोर को किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, सिक्सटीन से। Four into sixteen is equal to five into twelve. अब देखना है आपको इधर का मल्टीप्लाई और इधर का मल्टीप्लाई यदि बराबर आता है तो तो इक्वल है, बराबर नहीं आता है तो इक्वल नहीं है। सिक्सटीन फोर ज़ा क्या होता है, सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर और इधर है ट्वेल्व फाइव ज़ा क्या होता है, सिक्सटी। अब देखो इधर तो सिक्सटी फोर आ गया और इधर सिक्सटी आ गया, इसका मतलब इक्वल नहीं है, they are not equal, equal नहीं है। यदि इधर भी सिक्सटी फोर है और उधर भी सिक्सटी फोर आता तो, तो ये क्या होता, इक्वल हो जाता। अभी हम एक और कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर बी, इसी में देखो one by three and two by six. ठीक है, ध्यान से देखेंगे, one by three two by six cross multiply, यहाँ लिखेंगे, लिख दो भले, क्रॉस मल्टीप्लाई है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो one into one into six is equal to two into three. ठीक है, वन सिक्स ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, दोनों इक्वल हैं, यस, बोथ आर इक्वल, दोनों इक्वल हैं, ये और ये फ्रैक्शन दोनों इक्वल हैं। एक और बता देती हूँ, ई वाला three by five six by fifteen. ठीक है, क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, Three into fifteen is equal to six into five, ऐसे ऐसे। फाइव थ्री ज़ा, सॉरी फाइव नहीं, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव और सिक्स फाइव ज़ा थर्टी। इक्वल है क्या? नहीं है ना? Cross. No they are not equal. हो गया। इस तरीके से आपको करना है, ध्यान से देख लो। अब देखो इसमें कॉपी के अंदर कौन कौन से करने हैं, ए सी डी एफ, ये आपको कॉपी के अंदर खुद सॉल्व करके करना है। अब हम लास्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, question number five, fill in the boxes. अब देखो one by three is equal to two by six, sorry यहाँ पर ब्लैंक है। अब देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री टू जा क्या होता है सिक्स, यहाँ वन है तो यहाँ पर हमको क्रॉस मल्टीप्लाई में भी सिक्स आना चाहिए। तो कैसे आएगा, जब हम यहाँ सिक्स लिखेंगे तो ही तो आएगा, है ना। तो ये अब देखो यहाँ देखो ध्यान से, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे फाइव टू जा टेन। अब यहाँ टेन को किससे मल्टीप्लाई करें कि इधर भी टेन आ जाए, तो वन से ही करेंगे तो वन आ गया। अब देखो इधर देखना, सिक्सटीन को नाइन से मल्टीप्लाई करो तो क्या आता है वन फोर्टी फोर। अब आया इधर वन फोर्टी फोर आ गया ये। अब वन फोर्टी फोर इधर आ गया है, इन इसका मल्टीप्लाई इधर को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि वन फोर को किससे मल्टीप्लाई करें कि वन फोर्टी फोर आ जाए, है ना। देखो ध्यान से देखना, इन दोनों को जब मल्टीप्लाई किया तो क्या है वन फोर्टी फोर, तो अब इधर भी वन फोर्टी फोर आना चाहिए। इट मीन्स वन फोर्टी फोर को फोर को हम किससे मल्टीप्लाई करें कि वन फोर्टी फोर आ जाए, तो वन फोर्टी फोर से डिवाइड करेंगे हम, फोर से डिवाइड करेंगे वन फोर्टी फोर को, तो जो आंसर आएगा वो यहाँ फिल होगा। इट मीन्स उस नंबर और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा वन फोर्टी फोर आ जाएगा। यानी कि इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद आता है वन फोर्टी फोर, वन फोर्टी फोर को फोर से डिवाइड करेंगे तो आता है थर्टी सिक्स। अब करके देखो थर्टी सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करो तो वन फोर्टी फोर आता है या नहीं आता है, आ जाता है। सेम क्वेश्चन यहीं पर है, सिक्स को ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करो तो आता है 126। क्या आता है? 126। अब ये कह रहा है कि सेवन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि 126 आ जाए, तो 126 से सेवन से डिवाइड करके देखो 126 को। जब हम 126 को सेवन से डिवाइड करेंगे तो 18 आएगा, यानी कि 18 और 7 को मल्टीप्लाई करने पर भी 126 आता है और 21 और 6 को मल्टीप्लाई करने पे भी 126 आता है, तब ये इक्वल होते हैं। ठीक है, तो इधर मल्टीप्लाई करने के बाद जो आता है आंसर, उससे हम इधर एक जो नंबर दे रखा है उसको डिवाइड करेंगे। सेम प्रोसेस, सेवन को 56 से मल्टीप्लाई करो, जो आंसर आता है उसको 8 से डिवाइड करो तो आ जाएगा 49। इसी तरह 25 को 12 से मल्टीप्लाई करो, जो आंसर आता है उसको 5 से डिवाइड करो तो आएगा 60। करके देखो, ये आप सेल्फ करेंगे, लिख रखा है मैंने, आंसर फाइंड आउट आप खुद करो, बता दिया तरीका मैंने करने का। वापस ध्यान से एक बार और देख लो, दो नंबर जो दोनों दे रखे हैं उनको पहले मल्टीप्लाई करो, उसके बाद जो आंसर आता है जो एक नंबर दे रखा है उससे डिवाइड करो तो आपका ये जो एक नंबर मिसिंग है वो आ जाएगा। ठीक है, तो ये एक्सरसाइज यहाँ पर हमारी कंप्लीट होती है। कॉपी में इसमें जो आपको कॉपी के अंदर करने हैं ये सारे करने हैं, A B C D E F. ठीक है, टिक जो लगा रखी है वो सारा वर्क आपकी कॉपी में होना चाहिए। इसी के साथ ये चैप्टर आपका कंप्लीट होता है और हाफ ईयरली कोर्स आपका कंप्लीट होता है। सिलेबस मैं आपको सेंड कर दूंगी। Okay, thank you.